Hello friends, welcome to my channel GK current affair circle. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में टोटल 20 क्वेश्चंस करवाऊंगा जो कि हिंदी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, जो कि SSC GD में जो 2018 का बैच स्टार्ट हुआ था उस टाइम का पेपर जो हुआ था 2019 में, उसका मैं पूरा आपका इस वीडियो में पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हिंदी का करवाने वाला हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चंस आपके CRPF paramedical staff में ही पूछे जाएंगे, जो 15 नंबर आपका हिंदी का क्वेश्चंस रहने वाला है पार्ट ए पेपर में। तो 15 नंबर हिंदी का क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें ताकि इसी तरह के क्वेश्चंस आप एग्जाम में सही से कर पाए। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर मेरे चैनल पर पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब करें, Gk current affairs circle channel को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दे और ऑल पे क्लिक करें ताकि इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और इस चैनल पे मैं डेली ट्रेड क्वेश्चंस भी करवाता हूँ। आज भी शाम को आपको एक वीडियो देखने को मिलेगा जो कि ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चंस होगा और इस तरह के जो हिंदी के क्वेश्चंस हैं मैं डेली इस चैनल पे प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। आज ये पहला वीडियो है हिंदी का। इससे पहले मैं मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया था जो कि 50 नंबर का जो मॉक टेस्ट पैरामेडिकल स्टाफ के लिए पार्ट ए था। इसमें SSC GD से जो आने वाले 2021 के बैच में जो अप्लाई करने वाले हैं, मैंने 21 में जो अप्लाई जो दो पच्चीस मार्च से होने वाला है, इसमें जो अप्लाई करेंगे वो हिंदी के क्वेश्चन इस, इस चैनल पे आप कर सकते हैं। और भी रीजनिंग मैथ जितना भी हो मैं आगे आने वाले समय में करवाऊंगा SSC GD के लिए। तो इस वीडियो में SSC GD और CRPF paramedical दोनों के लिए हिंदी बेस्ट है। तो चलिए क्वेश्चंस की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हिंदी का यहाँ पे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया हुआ पहला क्वेश्चन, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यानी आपको इस जो लाइन ब्लैक डार्क सर्कल वाले लाइन जो देख रहे हैं इसमें से क्या कौन सा जगह पे गलत है, यहाँ चार ऑप्शन में दिया हुआ है। तो यहाँ पे लाइन पढ़ते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है हम जानते हैं कि परिश्रम का फल सदा ही मीठा होती है। तो यहाँ पे क्या गलती है वो आपको पूरा लाइन को पढ़ के समझ के और ऑप्शन को मैच करके आपको आंसर्स बताना है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया है परिश्रम का फल, बी ऑप्शन बी दिया है मीठा होती है, ऑप्शन सी दिया हुआ है सदा ही, और ऑप्शन डी है हम जानते हैं कि। तो यहाँ पे इसका आंसर्स हो जाएगा ऑप्शन बी जो कि मीठा होती है। यहाँ पे हो जाएगा हम जानते हैं कि परिश्रम का फल मीठा मीठा होता है, पर यहाँ पे होती दिया हुआ है उसलिए यहाँ पे गलती आपको फाइंड करना यानी त्रुटि हो जाएगा, मीठा होती है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यानी सेकंड नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, उसलिए इस तरह के क्वेश्चंस भी प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चंस है। तो ऑप्शन ए दिया हुआ है सौ का कुल, ऑप्शन बी दिया है सौ का कुल, ऑप्शन सी दिया है शोक कुल और ऑप्शन डी दिया है शौक कुल। तो यहाँ पे कौन सा सही है, यानी कौन सा शब्द सही है, जो इंग्लिश में होता है कि करेक्ट वर्ड आपको फाइंड करना है, उसी तरह हिंदी में सही वर्तनीय वाले शब्द को चयन करना है, यानी ऑप्शन के माध्यम से। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं, दूसरा ऑप्शन, तो यहाँ पे जो इस सेकंड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन भी देखें, सो का कुल यहाँ पे सही वर्तनीय वाले शब्द हो जाएंगे, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि सही वर्तनीय वाले शब्द का चयन करें। फिर से सही वर्तनीय आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहला नंबर दिया है मौखिक, बी दिया है ऑप्शन बी मौखिक, ऑप्शन सी दिया है मौखिक और ऑप्शन डी दिया है मौखिक। तो यहाँ पे मात्रा का भी यहाँ पे होता है कि मात्रा किधर से आपका जा रहा है। तो यहाँ पे आप दो में देख सकते हैं कि दो में आपको डाउट होगा कि ए होगा या ऑप्शन डी होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मौखिक जब भी हम लोग लिखते हैं तो इस, इस बड़ी मात-, मात्रा होती है, तो उसी तरह यहाँ पे बड़ी मात्रा हो गई, यहाँ पे छोटी मात्रा ऑप्शन डी में इस तरह दिया हुआ है, तो इसलिए ऑप्शन डी नहीं होगा। तो यहाँ पे आपका मौखिक लिखने का जो तरीका है यहाँ पे ये सही तरीका है, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी चार नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बोला है रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें, यानी इस चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है जो इस खाली स्थान को भरेगा। तो लाइन को पढ़ते हैं, यहाँ पे दिया है बूढ़ा आदमी अपने डैश से दुखी है, तो किससे दुखी है वो लाइन में आपको भरना है ऑप्शन के माध्यम से। तो यहाँ पे जो चार नंबर क्वेश्चंस का ऑप्शंस आप देख सकते हैं कि ऑप्शन ए दिया है प्रशंसा, ऑप्शन बी दिया है बचपन, ऑप्शन सी दिया है बुढ़ापे और ऑप्शन डी दिया है जवानी। तो यहाँ पे कौन सा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो ऑप्शन क्वेश्चन फोर का जो ऑप्शन सी देख रहे हैं, ब-, बूढ़ा आदमी अपने बुढ़ापे से दुखी है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है फाइव नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है दिए गए शब्द का विलोम चुने योग्य, विलोम चुन। तो यहाँ पे ऑप्शंस आप देख सकते हैं कि ऑप्शन ए जो दिया हुआ है अयोग्य, ऑप्शन बी दिया है मूर्ख, ऑप्शन सी दिया है सौभाग्य और ऑप्शन डी दिया है सुयोग्य। यानी योग्य का विलोम शब्द आपको चुनना है यहाँ पे।
ऑप्शन के माध्यम से जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो यहाँ पे फाइव नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि फाइव नंबर का ऑप्शन ए है जो योग का उल्टा अयोग हो जाएगा, उसलिए ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तो और अर्जुन जो शब्द है इसका पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो ऑप्शन ए दिया है जगदीश, ऑप्शन बी दिया है शमशीर, ऑप्शन सी दिया है धनंजय, ऑप्शन डी दिया है गोविंद। तो यहाँ पे जो ऑप्शन यहाँ पे जो देख रहे हैं सिक्स नंबर क्वेश्चंस का ऑप्शन सी जो है धनंजय यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी अर्जुन का पर्यायवाची शब्द अनेक पर्यायवाची शब्द होते हैं जिसमें से धनंजय यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से यहाँ पे दिया हुआ है सेवेंथ नंबर क्वेश्चन जो है बोला है यहाँ पे दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यानी जो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो लाइन है इसमें से क्या गलती है ये ऑप्शन में दिया हुआ है चारों ऑप्शन में, उस गलती को आपको पहचानना है इस लाइन में और ऑप्शन में मिल मैच करके आपको आंसर्स देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि मोहन ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेच कर किया। तो यहाँ पे कौन सा त्रुटि है यानी गलती कौन सा है यहाँ पे? तो ऑप्शन पढ़ते हैं। यहाँ पे बोला है बेच कर किया, ऑप्शन बी है अपनी पत्नी की गहने, सी दिया है रुपयों का प्रबंध और ऑप्शन डी दिया है मोहन ने। तो इस सेवेंथ नंबर क्वेश्चंस का ऑप्शन बी जो देख रहे हैं आप, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा अपनी पत्नी की गहने। तो यहाँ पे अपनी पत्नी की गहने जो आप देख रहे हैं करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी, यहाँ त्रुटि है। तो यहाँ पे त्रुटि फाइंड इस तरह करना है आपको। तो यहाँ पे आपको अ, अप, अपनी यानी प्रबंध कर अपना अपनी पत्नी की गहना हो जाएगा, यहाँ पे गहने नहीं गहना बेचकर, तो यहाँ पे गहना हो जाएगा, उसलिए यहाँ पे गहने दिया है उसलिए गलत हो गया। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है एट नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अंग अंग ढीला होना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो यहाँ पे जो अंग अंग जो दिया हुआ है आपका मुहावरा, इसका अर्थ क्या होगा इस ऑप्शन में दिया हुआ है। तो ऑप्शन ये दिया है अंग अंग ढीला होने का ऑप्शन दिया हुआ है कि दुखी होना ऑप्शन ए, ऑप्शन बी दिया है निराश होना, ऑप्शन सी दिया है अत्यधिक थक जाना, ऑप्शन डी दिया है हार जाना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन सी दिया है अत्यधिक थक जाना। जब भी कोई इंसान अगर ज़्यादा थक जाता है तो उसका अंग अंग ढीला हो जाता है, यानी कोई काम कठिन काम करने पर उसका अंग अंग ढीला हो जाता है और अत्यधिक थक जाता है, उसलिए इसका मुहावरा अत्यधिक थक जाना हो जाएगा, अंग अंग ढीला होना का मुहावरा अत्यधिक थक जाना। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देख सकते हैं कि नाइन्थ नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि दिए गए वाक्यांश के लिए शब्द चुनिए, यानी जो जन्म से अंधा हो, इस वाक्यांश का अर्थ यानी शब्द चुनना है आपको। मैंने इस एक लाइन है, इसका एक छोटा सा शब्द क्या हो सकता है जो जो जन्म से अंधा को सिद्ध कर पाए। तो यहाँ पे जो ऑप्शन ए देख रहे हैं यहाँ पे कि अंध भक्त दिया है, ऑप्शन बी दिया है कृपांध दिया है, ऑप्शन सी दिया है दुष्टांड दिया है, ऑप्शन डी दिया है जन्मांध दिया है। यानी यहाँ पे जो ऑप्शन डी दिया है करेक्ट आंसर हो जाएगा और जन्मांध, यानी जो जन्म से अंधा हो जन्मांध, यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है कि दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिपादित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यानी जो ये मोटे सर्कल वाले जो लाइन दिया है और इसमें एक लाइन डार्क सर्कल दिया हुआ है, इस लाइन में क्या होगा इस ऑप्शन को बता के आपको एक आंसर फाइंड करना है, यानी आप आंसर खोजना है। तो यहाँ पे दिया है शीला मेरी बहन है, वह बच्चों के साथ खेल रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा इस लाइन का सही उपयुक्त जो विकल्प होगा वो कौन सा होना चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ उसको फाइंड करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए दिया है कि बच्चों के साथ खेल रहे हैं, ऑप्शन बी दिया है बच्चों के साथ खेल रही है, ऑप्शन सी दिया है बच्चों को को साथ खेल रही है, ऑप्शन डी दिया है बच्चों से साथ खेल रही है। तो यहाँ पे टेंथ नंबर क्वेश्चंस का ऑप्शन बी जो आप देख रहे हैं, ऑप्शन बी यहाँ पे दिया हुआ है कि बच्चों के साथ खेल रही है, यहाँ पे रहा है तो रही हो जाएगा, उसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो करेक्ट आंसर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया हुआ है इलेवन नंबर क्वेश्चंस कि दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, यानी आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रही है, आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रही है, इस लाइन में क्या त्रुटि है, क्या गलती है, इस ऑप्शन में दिया हुआ है। उस ऑप्शन में से एक आपको आंसर फाइंड करना है। तो यहाँ पे पहला नंबर ऑप्शन दिया है कि परिवर्तन हो रही है, परिवर्तन हो रही है तो परिवर्तन हो रही है, यहाँ पर भी दिया है। ऑप्शन बी दिया है कि तापमान में, तो तापमान में यहाँ भी दिया है आजकल, तो आजकल यहाँ भी दिया है तेज़ी से, तो तेज़ी से। तो इसमें से क्या गलती है वो आपको ढूंढना है। तो यहाँ पे इलेवेंथ नंबर क्वेश्चंस का आंसर ऑप्शन ए जो देख रहे हैं, ऑप्शन ए दिया है परिवर्तन हो रही है, यानी आजकल तापमान में तेज़ी से परिवर्तन हो रहा होगा, यहाँ पे पर हो रही है दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन की दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तो यहाँ पे कुबेर जो शब्द है इसका पर्यायवाची शब्द क्या होगा ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चंस का। तो ऑप्शन ए दिया है यमराज, ऑप्शन बी दिया है महाराज, ऑप्शन सी दिया है यक्षराज, ऑप्शन डी दिया है गिरिराज। तो इसमें से कुबेर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? इस ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चंस का ऑप्शन सी जो आप देख रहे हैं, ऑप्शन सी यहाँ पे हो जाएगा यक्षराज, कुबेर शब्द का पर्यायवाची शब्द है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते। नेक्स्ट क्वेश्चंस यहाँ पे दिया हुआ है थर्टींथ नंबर क्वेश्चंस कि रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। यानी जो बसंत पंचमी के दिन देवी से डैश की जाती है, मतलब क्या की जाती है बसंत पंचमी के दिन। तो यहाँ पे देवी को बसंत पंचमी के दिन क्या की जाती है, ऑप्शन के माध्यम से आपको करना है। तो ऑप्शन ए दिया है पूजा, ऑप्शन बी दिया है आवाहन, ऑप्शन सी दिया है प्रार्थना, ऑप्शन डी दिया है प्रसन्नता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थर्टीथ नंबर यानी तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा प्रार्थना, जो कि करेक्ट आंसर हो गया। तो इस इस ब्लैंक में प्रार्थना भर जाएगा तो यहाँ हो जाएगा बसंत पंचमी के दिन देवी से प्रार्थना की जाती है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि चौदह नंबर दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्पादित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यानी कन्या की सुपात्रता का मापदंड लेकर दहेज के इस स्वरूप से तय करना जाने लगा है। तो यहाँ पे आप देख यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो डार्क सर्कल वाले जो लाइन है, इसके लाइन के अंडरलाइन दिया हुआ है। इस अंडरलाइन वाले लाइन में कौन सा इस चार ऑप्शन में से बैठेगा, यानी ये लाइन गलत है पर आपको यहाँ पे सही करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्वरूप से तय करना जाने लगा है। तो इस लाइन का यहाँ पे ऑप्शन ए दिया है कि स्वरूप से तय करने जाने लगे हैं, ऑप्शन बी दिया है स्वरूप से तय करने जाने लगा लगे हैं, ऑप्शन सी दिया है स्वरूप से तय हुआ जाने लगा है, ऑप्शन डी दिया है स्वरूप से तय किया जाने लगा है। तो ऑप्शन यहाँ पे फोर्टीन्थ नंबर यानी चौदह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन डी देख रहे हैं कि यहाँ पे हो जाएगा स्वरूप से तय किया जाने लगा है। यहाँ दिया है स्वरूप से तय करना जाने लगा है, तो यहाँ पे किया होगा करना के जगह, तभी जाके यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन की रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। यानी और लाइन दिया हुआ है कि मेरी बस डैश गई थी। ऑप्शन ए दिया है कि छूट, ऑप्शन बी है सो, ऑप्शन सी मर और ऑप्शन डी उड़। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंद्रह नंबर का ऑप्शन जो ए दिया हुआ है छूट यहाँ पे हो जाएगा, यानी मेरी बस छूट गई थी उसलिए करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि सोलह नंबर क्वेश्चन की दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड का प्रतिपादित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यानी जो लाइन दिया हुआ है डार्क सर्कल लाइन जो दिया हुआ है इसके अंदर में जो अंडरलाइन दिया है इसका अंडरलाइन वाले ऑप्शन में कौन सा यहाँ पे करेक्ट बैठेगा यहाँ पे आपको बताना है। तो यहाँ पे दिया है गणतंत्र दिवस की परेड में सैनिक कदम ताले कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको सैनिक कदम ताले कर रहे हैं इसका लाइन यहाँ पे सही लाइन कौन सा है। तो ऑप्शन ए दिया है सैनिक कदम ताल कर रहे हैं, ऑप्शन बी दिया है सैनिक कदमों तालों कर रहे हैं, ऑप्शन सी दिया है सैनिक कदमों ताल कर रहे हैं और ऑप्शन डी है सैनिक कदम तालों कर रहा है। तो यहाँ तो यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन ए कि सैनिक कदम ताल कर रहे हैं, ना कि सैनिक कदम ताले कर रहे हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यानी सेवेंथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सत्रह नंबर क्वेश्चन दिया है कि रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। यानी आकाश में डैश चमक रहा है, तो आकाश में क्या चमक रहा है इस ऑप्शन में देखते हैं। ऑप्शन ए दिया है तारा, ऑप्शन बी दिया है सोना, ऑप्शन सी दिया है बादल, ऑप्शन डी दिया है चांदी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिंपल सा एक क्वेश्चन है सत्रह नंबर का, जो कि ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा तारा, यानी आकाश में तारा चमक रहा है, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है एटीन्थ नंबर क्वेश्चन, जो निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अंधे के हाथ बटेर लगना यानी मुहावरे का अर्थ व्यक्त करना है आपको। तो यहाँ पे ऑप्शन ए देख सकते हैं कि बिना प्रयास के कीमती वस्तु मिल जाना, ऑप्शन बी दिया है सफल होना, ऑप्शन सी दिया है अयोग्य होना, ऑप्शन डी दिया है प्रयास से कीमती वस्तु मिलना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बोला है कि अंधे के हाथ बटेर लगना, यानी ऑप्शन यानी एटीन्थ क्वेश्चन का ऑप्शन ए देख सकते हैं कि सीधा सीधी लिखा है बिना प्रयास के कीमती वस्तु मिल रही, यानी बिना मेहनत किए ही आपको यहाँ पे कोई कीमती सामान मिल जाता है, उसका ही अर्थ यहाँ पे आप देख रहे हैं मुहावरे में दिया अंधे के हाथ बटेर लगना, यानी बिना कुछ किए ही आपको मिल गया। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है उन्नीस नंबर क्वेश्चन की दिए गए शब्द का विलोम चुने, यश, यश का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए दिया है नीरस, ऑप्शन बी दिया है नीरव, ऑप्शन सी दिया है अपयस और ऑप्शन डी दिया है सुयस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 19 नंबर क्वेश्चंस का जो ऑप्शन सी है अपयस, अपयस यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि यश का विलोम शब्द है अपयस। Correct answer option C. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है कि दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए, यानी जो मोक्ष चाहता हो, जो मोक्ष चाहता हो उसका क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन ए दिया है मुमुक्षु, ऑप्शन बी दिया है अमोक्षिया, ऑप्शन सी दिया है मोक्षालु, ऑप्शन डी दिया है मोक्षप्रिय। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ऑप्शन ए दिया हुआ है मुमुक्षु, इसका हो जाएगा जो मोक्ष चाहता हो। एक और बात यहाँ पे जो मुक्त, जो मुक्त हो, जो मुक्त होता है उसे बोलते हैं मोक्ष, और जो, जो मोक्ष की कामना करने वाला हो उसे मुमुक्षु कहते हैं। तो जो मोक्ष चाहता हो उसे मुमुक्षु कहते हैं, उसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो गया। इतना ही क्वेश्चन था टोटल। यहाँ पे SSC GD में 25 क्वेश्चंस हिंदी का पूछे जाते हैं। मैं बीसी क्वेश्चंस यहाँ पे डाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो CRPF paramedical staff का जो एग्जाम है उसमें 15 क्वेश्चंस आपको हिंदी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे या इंग्लिश के 15 क्वेश्चन, जिनमें से आपको कोई एक लैंग्वेज में क्वेश्चंस करना है। तो हिंदी के काफ़ी स्टूडेंट है, इसलिए मैं हिंदी के क्वेश्चंस डाला। तो I hope कि ये क्वेश्चन समझ में आए। नेक्स्ट वीडियो में भी ऐसा ही नेक्स्ट दिन लाऊंगा हिंदी का क्वेश्चंस और ट्रेड के क्वेश्चंस इस चैनल पर चल रहे हैं। चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।